जापानीज कंपनी hitachi inverter और नॉन इन्वर्टर दोनों ही टाइप के ac बनाता है और रिसेंटली hitachi ने अभी 2024 के air conditioner मॉडल्स भी मार्केट में लॉन्च कर दिया है। ऐसे में दोस्तों अगर आप अपने लिए hitachi air conditioner लेने के लिए प्लान कर रहे हैं और आप कंफ्यूज है कि आखिर आपको hitachi ac अपने लिए कंसिडर करना चाहिए या फिर नहीं, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपकी काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको hitachi के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner और 1.5 ton 3 star non inverter air conditioner के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। और हाँ दोस्तों, hitachi में 1.5 Ton 5 स्टार में आपको दो टाइप के ac के मॉडल्स मिलेंगे, आइकासु और योशी। हम इन दोनों ही मॉडल्स के बीच में डिटेल कंपैरिजन करेंगे, साथ ही आपको बताएंगे प्रॉस एंड कॉन्स, जिससे कि आपको हेल्प होगी अपने लिए एक बेस्ट बाइंग डिसीजन लेने में। Hitachi air conditioners के बारे में इंफॉर्मेशन देने से पहले दोस्तों, अगर आप अपने लिए पहली बार कोई ac खरीदना चाहते हैं या फिर अपने पुराने ac को रिप्लेस कर एक नया ac खरीदने के लिए प्लान कर रहे हैं और कंफ्यूज है कि आखिर आपको अपने रूम साइज के हिसाब से कितने टन का ac खरीदना चाहिए, जैसे कि 1 टन, 1.5 टन या फिर 2 टन ac खरीदे तो कौन सा खरीदे, इन्वर्टर या फिर नॉन इन्वर्टर। ac में जो स्टार रेटिंग आती है जैसे कि 3 स्टार, 4 स्टार या फिर 5 स्टार, तो आपको कितने रेटिंग का ac अपने लिए खरीदना चाहिए जिससे कि आपके बिजली का बिल भी काफ़ी हद तक कम आए। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर हमने आपके लिए एक वीडियो बना हुआ है जो कि complete AC buying guide video है। ac खरीदने से पहले आपको ये वीडियो एक बार ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप अपने लिए एक बेस्ट ac जरूर परचेस कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जैसा कि शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो में मैं आपको hitachi के इन्वर्टर ac और नॉन इन्वर्टर ac दोनों के ही बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। और दोस्तों hitachi अपने इन दोनों ही टाइप के एसीज के अंदर कुछ common features and technologies use करता है, जैसे कि आपको जो रेफ्रिजरेंट गैस मिलेगी वो आर बत्तीस देखने को मिलेगी और ये गैस दोस्तों ग्रीन गैस है और कूलिंग के मामले में काफ़ी एफिशिएंट है। वहीं दोस्तों कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स की बात करें तो hitachi इन दोनों ही टाइप के एसीज में 100% कॉपर का यूज़ करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वहीं दोस्तों इन्वर्टर एसीज के अंदर आपको इनबिल्ट स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन का फीचर मिल जाता है, जिसकी वोल्टेज रेंज अभी आप वीडियो के स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं। इस वोल्टेज रेंज का सीधा सा मतलब है कि दोस्तों अगर आपके एरिया में इसी बीच में पावर अप एंड डाउन होता है तो फिर आपको अलग से कोई भी स्टेबलाइजर इन एसीज के साथ लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों एग्जैक्टली पावर कितना फ्लक्चुएट हो रहा है इसके बारे में आप कभी भी श्योर नहीं हो सकते। और नॉन इन्वर्टर ac के अंदर तो दोस्तों वैसे भी आपको इनबिल्ट स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन का फीचर नहीं मिलता। ऐसे में दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इन दोनों ही टाइप के एसीज के साथ आपको एक इंडिविजुअल स्टेबलाइजर जरूर यूज करना चाहिए, क्योंकि इंडिविजुअल स्टेबलाइजर्स में दोस्तों काफी सारे ऐसे सेफ्टी फीचर्स होते हैं जो कि पावर फ्लक्चुएशन से आपके ac को प्रोटेक्ट करते हैं। और बेस्ट स्टेबलाइजर्स के ऊपर भी दोस्तों डिटेल में ऑलरेडी हमने आपके लिए एक वीडियो बना हुआ है, उस वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने इन एसीज के लिए एक बेस्ट स्टेबलाइजर परचेस कर सकते हैं। अब हम hitachi के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioners के बारे में इंफॉर्मेशन देना शुरू करते हैं। दोस्तों इस कैटेगरी में आपको आइकासु और योशी दो टाइप के मॉडल्स मिलेंगे और इन दोनों ही एसीज में आपको कुछ फीचर यहाँ पर कॉमन मिल जाता है। कंप्रेसर की बात करें तो इन दोनों ही एसीज में आपको ट्रॉपिकल डिजाइन इन्वर्टर कंप्रेसर मिलता है और ये कंप्रेसर दोस्तों 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर में भी आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करता है। दोस्तों ac के इंडोर यूनिट में आपको एम्बियंस लाइट मिल जाती है और ये लाइट्स दोस्तों टेम्परेचर के हिसाब से अपने कलर को चेंज करती है। इसके अलावा दोस्तों इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए आपको यहाँ पर आइस क्लीन टेक्नोलॉजी का फीचर मिल जाता है और ये ac दोस्तों आपको एक्सपेंडेबल प्लस कूलिंग मोड्स के साथ मिलेगा, जिसमें आप ac से कम कैपेसिटी में भी कूलिंग ले सकता है और ज़्यादा कैपेसिटी में भी कूलिंग ले सकता है। वहीं एयर फिल्ट्रेशन दोस्तों इनके एसीज में आपको सुपर फाइन मेश फिल्टर और डस्ट फिल्टर मिल जाएंगे और ये फिल्टर दोस्तों आपको dust free pure air provide करता है। साथ ही दोस्तों एक अच्छा फीचर आपको ये मिल रहा है कि फिल्टर क्लीन इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है, यानी कि दोस्तों अगर मान के चलें कि ac के फिल्टर अगर गंदे हो गए हैं तो ac दोस्तों एक एरर शो करेगा इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पर और आपको ये इन्फॉर्म करेगा कि अब आपको फिल्टर को क्लीन करना है। कॉमन फीचर्स के बाद अब हम इन दोनों ही एसीज के डिफरेंट फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में आपको बताते हैं। कूलिंग कैपेसिटी की बात करें तो योशी मॉडल में आपको 100% कूलिंग कैपेसिटी 5275 वाट की मिलेगी और इस हिसाब से ये ac आपको प्रॉपर 1.5 Ton का मिलेगा। वहीं आईकासो मॉडल में आपको 4900 वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है और इस हिसाब से ये ac आपको 1.39 Ton का मिल जाता है। इंडोर यूनिट दोनों ही एसीज में आपको 10 केजी का मिलता है, जबकि आउटडोर यूनिट की बात करें तो योशी मॉडल में आपको 27.4 केजी का आउटडोर यूनिट मिलता है। वहीं आईकासो मॉडल में दोस्तों आपको 28.4 केजी का यहाँ पर आउटडोर यूनिट मिलता है। और दोस्तों योशी मॉडल को आप अप टू 180 स्क्वायर फीट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में यूज़ कर सकता है। वहीं आईकासो मॉडल को यहाँ पर आप 160 स्क्वायर फीट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में ही यूज़ कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों कूलिंग कैपेसिटी आपको यहाँ पर कम मिल रही है आईकासो मॉडल में, इसीलिए इस ac का कवरेज एरिया आपको थोड़ा सा यहाँ पर कम मिलता है। दोनों ही ac 5 स्टार रेटिंग के साथ आते हैं। योशी मॉडल में आपको 5.02 की आईसर वैल्यू मिलती है, जबकि आईकासो मॉडल में आपको 5.0 की आईसर वैल्यू मिलती है। और पावर कंजप्शन दोस्तों बी स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से आप चेक कर सकते हैं वीडियो की स्क्रीन पर। दोस्तों ये एग्जैक्ट पावर कंजप्शन नहीं है, क्योंकि दोस्तों बी जो है वो अपने अलग-अलग स्टैंडर्ड फॉर्मूले के हिसाब से जो है वो पावर कंजप्शन को कैलकुलेट करता है। एग्जैक्टली आपका ac कितना पावर कंजप्शन करेगा ये आपको कोई नहीं बता सकता, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आप ac को किस टाइप से यूज़ करता है, यानी कि कितने टेम्परेचर भी यूज़ करता है, कितनी देर यूज़ करता है, वो सारी चीज़ें मैटर करती है। और इस टॉपिक के ऊपर दोस्तों हमने एक वीडियो भी बनाया हुआ है जहां पर हमने स्टैंडर्ड कैलकुलेशन के थ्रू आपको ये बताया है कि एग्जैक्टली आपका ac कितना पावर कंजप्शन करेगा। अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप ये वीडियो जरूर देखिए, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहीं नॉइस लेवल की बात करें तो दोनों ही एसीज में आपको दोस्तों 34 डेसिबल का यहाँ पर नॉइस लेवल मिल जाता है। वारंटी की बात करें तो दोस्तों वैसे तो hitachi के एयर कंडीशनर्स पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलती है, 5 साल की पीसीबी और 10 साल की कंप्रेसर पर। लेकिन दोस्तों फिलहाल लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए hitachi 5 साल की कॉम्प्रेसिव वारंटी अपने प्रोडक्ट्स पर प्रोवाइड कर रहा है। वो कब तक रहेगी इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। इसके लिए आप hitachi के कस्टमर केयर पर कॉल कर सकते हैं। वहीं दोस्तों प्राइस की बात करें तो दोनों ही एसीज अभी जो हैं फिलहाल आपको मिल जाएंगे तिरालीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में।
ऐसे में दोस्तों आपको किस ac को अपने लिए परचेस करना चाहिए, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि दोस्तों आपको योशी मॉडल को ही अपने लिए कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि उसमें दोस्तों आपको कूलिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा बेहतर देखने को मिल रही है और वो ac दोस्तों ज़्यादा बड़े एरिया को भी कवर करता है। अब बात करते हैं इन्वर्टर एसीज के प्रॉज एंड कॉन्स की। तो दोस्तों इन एसीज के अंदर आपको कमी ये देखने को मिलेगी कि आपको यहाँ पर टू वे एयर स्विंग का फीचर ही मिलता है, यानी कि इंडोर यूनिट से आपको अप एंड डाउन ही एयर थ्रो देखने को मिलेगा। मार्केट में जितने भी दोस्तों इस बजट सेगमेंट में कॉम्पिटिटर ब्रांड है वो आपको four way air swing provide करता है, तो आपको यहाँ पर ये कमी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों आपको इंडोर यूनिट भी कंपेयर टू अदर ब्रांड के air conditioner के मुकाबले यहाँ पर थोड़ा सा छोटा देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों फायदों की अगर मैं बात करूं तो आपको एक कूलिंग एफिशिएंट और पावर एफिशिएंट air conditioner मिल जाता है hitachi की ओर से। साथ ही दोस्तों वो सारे रिक्वायर्ड फीचर आपको इस ac के अंदर देखने को मिलता है जो कि एक इन्वर्टर ac के अंदर होना चाहिए। अब बात करते हैं hitachi के 1.5 ton 3 star non inverter air conditioner के बारे में। दोस्तों इस ac में आपको फिक्स स्पीड रोटरी कंप्रेसर मिलता है और ये कंप्रेसर दोस्तों आपको 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर में भी बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए आपको यहाँ पर आइस क्लीन टेक्नोलॉजी का फीचर मिल जाता है। साथ ही दोस्तों फास्ट कूलिंग के लिए आपको यहाँ पर रैपिड कूलिंग का फीचर भी मिलेगा और एयर फिल्ट्रेशन में दोस्तों आपको सुपर फाइन मेश फिल्टर और डस्ट फिल्टर मिल जाता है और ये फिल्टर दोस्तों आपको dust free pure air provide करता है। वहीं कूलिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस मॉडल में आपको पाँच हज़ार एक सौ तीस वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और इस हिसाब से दोस्तों ये ac आपको 1.46 टन का मिल जाता है। और दोस्तों इंडोर यूनिट इस मॉडल के अंदर आपको 11 केजी का मिलेगा, वहीं आउटडोर यूनिट आपको यहाँ पर 36.5 केजी का मिल जाता है। और इस ac को दोस्तों आप अप टू 180 स्क्वायर फीट तक के एरिया में यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये ac आपको 3 स्टार रेटिंग के साथ मिल जाता है। इसमें आपको 3.82 की यहाँ पर आईसीआर वैल्यू मिलेगी और बी स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से दोस्तों ये ac कितना पावर कंजप्शन करता है इसकी डिटेल अभी आप वीडियो के स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों नॉइस लेवल की बात करें तो इस ac में आपको 39 डेसिबल का यहाँ पर नॉइस लेवल मिल जाता है। वारंटी की बात करें तो एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी, पाँच साल की कंप्रेसर पर। और अगर आप इस ac को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल इसकी करंट प्राइस है छत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं hitachi के इस नॉन इन्वर्टर air conditioner के प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में। तो दोस्तों कमी आपको hitachi के चाहे इन्वर्टर ac हो या फिर नॉन इन्वर्टर ac हो, एक कॉमन देखने को मिलती है। वो ये है कि दोस्तों जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर hitachi के सर्विस सेंटर इतने ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलता है। ऐसे में दोस्तों अगर आप hitachi ac को अपने लिए खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो बिफोर बाइंग इनके सर्विस सेंटर के बारे में आप पहले ज़रूर पता कर लें, क्योंकि आफ्टर सेल सर्विसेज में सर्विस सेंटर का ही मेजर रोल होता है। वहीं फ़ायदे की अगर हम बात करें तो कूलिंग एफिशिएंट air conditioner आपको मिलता है जो कि बहुत अच्छी फास्ट कूलिंग प्रोवाइड करता है और वो सारे रिक्वायर्ड फीचर आपको इस ac में देखने को मिल जाएंगे जो कि एक नॉन इन्वर्टर ac में होना चाहिए। वहीं दोस्तों लो मेंटेनेंस ac आपको ये देखने को मिल जाता है, तो एक और वजह है इस ac को अपने लिए परचेस करने की। दोस्तों हम ग्राउंड लेवल पर जाते हैं, मेहनत करते हैं, रिसर्च करते हैं, फिर आपके लिए एक वीडियो प्रिपेयर करते हैं ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को चूज करने में।
ऐसे में दोस्तों अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदने के लिए प्लान कर रहे हैं तो दोस्तों हमारे द्वारा दी गई डिस्काउंट एफिलिएट लिंक से ही खरीदें। आपको वहां पर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर कैशबैक ऑफर्स मिल जाएंगे। और अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से अगर परचेस करते हैं तो दोस्तों आपके प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन आप इनडायरेक्टली हमारे चैनल की काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली हेल्प कर देंगे। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन hitachi के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner और 1.5 ton 3 star non inverter air conditioner के बारे में। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।